Hello Friends, कैसे हो आप सब? तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कि यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के पोर्टल पे हमें cd account कैसे अपडेट करना है। जो मेरे दोस्त यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के पोर्टल पे काम करते हैं उनको पता ही होगा कि cd account आखिर होता क्या है, लेकिन जिनको नहीं भी पता उनको मैं बता दूं कि cd account United India Insurance के पोर्टल पे एक वॉलेट होता है जिसमें हम मनी स्टोर करके रखते हैं, जहां से जब हम पोर्टल पे पॉलिसी करेंगे तो जो पॉलिसी का प्रीमियम अमाउंट होगा उस वॉलेट से डिडक्ट होता है। तो हमारा आज का टॉपिक है कि इस वॉलेट को अपडेट कैसे किया जा सकता है और किन किन तरीकों से इसको अपडेट किया जा सकता है। पोर्टल में थोड़ी सी चेंजेस आई थी, पोर्टल नया आया है। वैसे तो सभी को पता होगा कि उसको अपडेट कैसे किया जाता है, लेकिन जिनको नहीं पता ये ट्यूटोरियल वीडियो उनके लिए है कि पोर्टल को अपडेट, cd wallet को अपडेट कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स, पोर्टल पे पॉलिसी बनाने के लिए सबसे पहले हमें cd wallet जो है वो अपडेटेड चाहिए, उसमें हमें पैसा प्रीमियम पूरा चाहिए जितना प्रीमियम हम प्रपोजल का ले रहे हैं। मान लीजिए हमारा प्रपोजल का प्रीमियम चार हजार रुपये है तो हमें cd account में भी चार हजार रुपये होने जरूरी हैं। तो वो चार हजार रुपये हम उस पोर्टल पे कैसे लाएंगे ये आज मैं आपको बताने वाला हूं, और किन किन तरीकों से हम उसको अपडेट कर सकते हैं ये मैं सभी आपको तरीके इसमें बताऊंगा। तो मेरे वीडियो को शुरू से लास्ट तक आप देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आइए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो फ्रेंड्स, पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद राइट हैंड में जहां पे आपका नाम है वहां पे आप क्लिक कीजिए। दो ऑप्शन दिखाई देंगे, cd balance को आप वहां से चेक कर सकते हैं। cd balance check करेंगे, यहाँ पे देखिए मुझे दिखा रहा है फाइव ट्वेंटी थ्री रुपीज़ मेरा cd balance है। अब इसको अपडेट कैसे करना है मैं ये आपको बताऊंगा। अब आपको लेफ्ट हैंड में ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंटिंग एक्टिविटीज़, वहां पे आप क्लिक कीजिए और इस पे एक ऑप्शन दिखाई देगा कि replenish CD account by net banking. यहाँ पे हम जाएंगे, पहले अपना ब्रांच कोड सेलेक्ट करेंगे, फिर cd account code select करेंगे, नीचे हम अमाउंट भर देंगे जितना अमाउंट हमें पोर्टल पे अपडेट करना है। वो डालने के बाद नेक्स्ट कीजिएगा और उसके बाद ये वाला मेन्यू खुल जाएगा। यहाँ पे प्रोसीड पे जाइए और उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि क्रेडिट कार्ड से करनी है, डेबिट कार्ड से करनी है, debit card plus ATM pin से करनी है, इंटरनेट बैंकिंग से, वॉलेट से, मास्टर पास या भारत क्यूआर, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड से पेमेंट करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें डेबिट कार्ड का जो है ऊपर नंबर भरना है, जो हमें डेबिट कार्ड के फ्रंट साइड पे दिखाई दे जाएगा।
यहाँ पे हमें डेबिट कार्ड का पूरा नंबर भरने के बाद नीचे वाले ऑप्शन पे ये डेट ऑफ एक्सपायरी मांगेगा कि हमारा जो है ये एक्सपायर कब हो रहा है कार्ड। तो यहाँ पे हमें पहले मंथ डालना है, फिर उसके बाद जो है वो ईयर डालना है, किस ईयर को ये एक्सपायर हो रहा है। उसके बाद देखिए ये सीवीवी मांगता है। सीवीवी कोड डालने के बाद नीचे कार्ड होल्डर का नाम मांगेगा। कार्ड होल्डर का नाम डालने के बाद इसको जो है हमने नेक्स्ट पे कर देना है या मेक पेमेंट का जो ऑप्शन बनता है उस पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट करने के बाद ये अपनी प्रोसेसिंग लेगा और उसके बाद ये ओटीपी मांगेगा आपके रजिस्टर्ड नंबर पे। आपने इसमें जो है वो ओटीपी डाल देना है जो आपके रजिस्टर्ड नंबर पे रिसीव होगा। ओटीपी के बाद ये अपने अगले प्रोसेस को जाएगा और उसके बाद ये आपको अगला ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए ये सक्सेसफुल हो गई है पेमेंट। स्क्रीन पे आपको ऐसा ऑप्शन, ऐसा डिस्प्ले दिखाई दे जाएगा पेमेंट सक्सेसफुल का। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, दोबारा से इसको होम पेज पे ले आएंगे। होम पेज पे लाने के बाद जहां से हमने शुरू में cd account अपना चेक किया था वहीं पे दोबारा अपने नाम पे क्लिक करने के बाद नीचे cd balance को क्लिक करेंगे तो हमें देखिए मैंने थाउजेंड रुपीज़ अपडेटेड किया था, ये updated balance one thousand five hundred and twenty three rupees जो है शो करने लग गया। तो मेरा cd account जो है अब अपडेट हो चुका है। तो friends, as per your requirement आप भी अपने cd wallet को इसी तरीके से और अलग-अलग मेथड से अपडेट कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से या जिस भी प्रोसेस से इसको आपको अपडेट करना है आप इसको अपडेट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, रिपोर्ट एंड क्वेरीज में जाके हम ये चेक कर सकते हैं पीजी गेटवे रिप्लेनिशमेंट रिपोर्ट में कि हमने आज की डेट में नेट बैंकिंग या ऑनलाइन कौन-कौन से अपडेशन की हैं, इसमें कितने पैसे हमने अपडेट किए हैं, वो सारा ये रिपोर्ट शो कर देगी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम ये चेक कर सकते हैं कि कौन सी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हुई है या कौन सी अनसक्सेसफुल हुई है, ये इसमें सब कुछ दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, एक और तरीका है cd account update करने का, वो तरीका मैं अभी आपको बता रहा हूँ। वो तरीका ये है जो हम सभी फॉलो करते थे कि कैश को अपने ऑफिस में डिपॉजिट करवाइए और वहाँ से cd account को आप अपडेट करवा सकते हैं। ये जो मेथड थे ये थे credit card, net banking, debit card या ऑनलाइन तरीके से अपने cd account को अपडेट करने के लिए।
तो फ्रेंड्स, ये तो था आज का वीडियो कि यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के पोर्टल पे हमें cd account कैसे अपडेट करना है, किन किन तरीकों से अपडेट करना है, ये आज हमने सीखा।
तो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे पॉलिसी उस पर अंडरराइट करनी है, हमें कौन-कौन से प्रोसेस फॉलो करने हैं। क्योंकि देखिए, पोर्टल पे ऑनलाइन पॉलिसी करने का सबसे पहला स्टेप तो हमें यही था कि हमारे पास cd balance होना चाहिए। इसलिए मैंने सबसे पहले आपको ये वाला वीडियो दिखाया कि सबसे पहले मेरे भाई दोस्त अपने पोर्टल को जो है वो पैसे अपडेट कर ले, उसमें पैसा डाल ले, ताकि हम अगला प्रोसेस सीख सकें। तो दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम पोर्टल पे पॉलिसीज अंडरराइट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Jai Hind, Jai Bharat.